हेलो दोस्तों, एक ग्रीन फार्म चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के vedio में हम बात करेंगे कि जब धान की फसल गाभे में आ जाए, मतलब बालियां निकलनी स्टार्ट हो जाए, तो किस प्रकार इसमें हम दवाई का छिड़काव करेंगे ताकि आने वाली संभावित बीमारियों से पहले ही इसे रोका जा सके, ताकि फसल को अच्छे से लिया जा सके। दोस्तों, अगर आपको vedio पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही vedio मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इसमें हम किस तरह की दवाइयों का प्रयोग करेंगे। दोस्तों, हम धान की फसल की जिस वैरायटी में sapray करेंगे वह वैरायटी पंद्रह जीरो नौ है। दोस्तों, जब धान की बालियां निकलनी स्टार्ट हो जाए तो इसमें एक sapray तो ज़रूर करें। आप देख सकते हैं कि बालियां दिखाई अच्छे से दे रही है। दोस्तों, ये धान पचास दिन के हो चुके हैं। धान की वैरायटी पर डिपेंड करता है कि धान की बालियां कब निकलती हैं। यह चालीस से पचास दिन में भी लग सकती है और पचास से पचपन दिन के अंतराल पर भी इसमें दवाई लग सकती है। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसमें हम किस तरह दवाई का और कितनी मात्रा में दवाई का छिड़काव करेंगे। दोस्तों, धान की फसल में आने वाली संभावित बीमारियों को रोकने के लिए हम तीन तरह की दवाइयों का यूज करेंगे और इनका sapray हम करेंगे। दोस्तों, कई बारी धान की फसल में मच्छरों का प्रकोप इतना अधिक हो जाता है, उनकी रोकथाम के लिए हम ये अप्लाई नाम की दवाई का यूज करेंगे। दोस्तों, ये मच्छरों की रोकथाम के लिए है। ये ढाई सौ ग्राम का पैक है और ये दो एकड़ के लिए पर्याप्त है। इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। दूसरी दवाई दोस्तों गोड़ीवा सुपर है, जो ब्लास्ट की रोकथाम के लिए है। जब धान की पत्ती पर धब्बे पड़ जाते हैं, इसकी रोकथाम के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, यह 500 एम एल की बोतल है जो ढाई एकड़ के लिए पर्याप्त है। आप इसमें 200 एम एल पर एकड़ के हिसाब से इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरी दवाई लेब्राडोर है, जो कीड़ों की रोकथाम के लिए है। दोस्तों, यह ढाई सौ एम एल का पैक है जो एक एकड़ के लिए पर्याप्त है। आप इसका यूज करके कीड़ों की रोकथाम कर सकते हैं। दोस्तों, इन तीनों दवाइयों को अलग-अलग घोलने के लिए हम अलग-अलग बाल्टियों का यूज करेंगे। एक एकड़ के लिए आप 160 से 170 लीटर पानी के साथ इन तीनों दवाइयों को मिलाकर अच्छी तरह से इनका छिड़काव करें। दोस्तों, अलग-अलग घोल तैयार करने से sapray की टंकी में डालते समय इनमें आसानी रहती है और सभी दवाइयों की बराबर मात्रा sapray में डलती रहती है। दोस्तों, इस तरह हम दूसरी दवाई का भी घोल तैयार कर लेंगे। दोस्तों, बालियां निकलते समय इस तरह का sapray करना सबसे फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि दोस्तों हम देखते हैं कि हर साल कुछ ना कुछ बीमारियां धान की फसल में अटैक करती रहती है। समय रहते अगर इन बीमारियों से पहले ही इनका छिड़काव कर दे दवाइयों का तो फ़ायदेमंद रहता है। दोस्तों, हमने हर एक बाल्टी में आठ आठ डब्बे पानी के और पर एकड़ के हिसाब से तीनों दवाइयाँ इसमें डाली हैं। दोस्तों, इस तरह करने से आप एकड़ के हिसाब से अच्छी तरह दवाई का छिड़काव कर सकते हैं।
दोस्तों, इस तरह हम तीसरी दवाई का भी घोल तैयार अच्छे से कर लेंगे और तीनों दवाइयों को हम अलग अलग बर्तनों में अच्छी तरह से मिलाते हुए इनका घोल तैयार कर लेंगे। जब तीनों दवाइयों को अलग अलग बर्तन में घोल लिया जाता है तो उन्हें अच्छे से मिलाए। दोस्तों, दवाई छिड़काव करते समय यह सुनिश्चित कर ले कि खेत अच्छे से सूखा हो ताकि दवाई छिड़काव करते समय कोई समस्या न आए। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमने भी खेत पहले दवाई डालने से पहले इसे अच्छी तरह से सुखा लिया है ताकि चलते टाइम इसमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। आप अच्छे से इसे देख सकते हैं कि ज़मीन बिल्कुल सूखी हुई है। दोस्तों, दवाई डालते समय अपनी सावधानी का भी विशेष ध्यान रखें। अपना मास्क ज़रूर लगाएँ ताकि दवाई का प्रभाव आप पर न पड़ सके और सावधानीपूर्वक दवाई का छिड़काव करें। दोस्तों, सारी दवाई अच्छे से घोल ली है और छिड़काव के लिए तैयार हैं। दोस्तों, अगर आप इन सभी बातों का अच्छे से ध्यान रखते हुए दवाई का छिड़काव करेंगे तो आने वाली संभावित बीमारियों को समय से पहले ही रोका जा सकता है। दोस्तों, जब धान की बालियाँ निकलनी स्टार्ट हो जाए तो यही समय रहता है कि इस तरह की दवाई का छिड़काव करें। यह सबसे उपयुक्त और उत्तम समय माना जाता है ताकि आने वाली बीमारियों से रोकथाम की जा सके। वैसे तो दोस्तों, इसमें दो sapray होते हैं, एक तो अब गाभे के समय और एक बाद में। यदि दोस्तों आपको लगे कि दूसरे sapray की ज़रूरत नहीं है तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये पहला sapray सबके लिए ज़रूरी होता है ताकि बीमारियों से अच्छे से बचा जा सके। दूसरा sapray इस बात पर भी निर्भर करता है कि पहले sapray ने किस तरह का रिजल्ट दिया है। यदि दोस्तों आपको आवश्यक लगे तो दूसरा sapray कहे, नहीं तो नहीं भी कर सकते हैं। दोस्तों, आज की vedio में बस इतना ही। अगर आपको vedio अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव vedio मिलती रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली vedio में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।